Rainbow7 चैनल की ओर से मदन गोपाल का सतरंगी नमस्कार। माउंट एवरेस्ट पर क्लाइंबिंग करना हर किसी का सपना होता है, लेकिन कुछ परिस्थितियां ऐसी बनती है कि जिसकी वजह से हम वहां नहीं जा पाते हैं। लेकिन आप भारत के हिमाचल प्रदेश के बारालाचा पास, माउंट एवरेस्ट और बारालाचा पास में क्या संबंध है? जी हाँ, कुछ संबंध है। संबंध ये है कि बारालाचा की जो हाइट है, अल्टीट्यूड है, जो माउंट एवरेस्ट का लगभग आधा है, यानी कि 8848 मीटर एवरेस्ट की ऊंचाई है। माउंट एवरेस्ट की बात करें तो बारालाचा पास की ऊंचाई की बात करें तो 4850 मीटर के करीब इसकी हाइट है, तो आधी से थोड़ी सी ज़्यादा है। तो कुछ अनुभूति, कुछ फीलिंग आपको माउंट एवरेस्ट वाली ही मिलने वाली है इस पासेज को। तो यहाँ जाते समय क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए, क्योंकि कुछ परिस्थितियाँ ऐसी बन जाती है जो मतलब जान जोखिम में पड़ सकती है, जीवन खतरे में पड़ सकता है। तो कुछ महत्वपूर्ण टिप्स बताऊंगा, लेकिन एक विशेष टिप्स बताऊंगा जो आपको इस यात्रा के दौरान ध्यान रखना चाहिए। क्या-क्या सामान कैरी करना चाहिए, परमिट चाहिए, किन परिस्थितियों में परमिट नहीं चाहिए, वो सभी इसी वीडियो में बात करने वाले हैं। लेटेस्ट वीडियो है और आप हमारी टीम के साथ यानी Rainbow7 टीम के साथ घूमना चाहें तो व्हाट्सएप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे फेसबुक पेज ग्रुप है, उनको भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। तो बातें होती रहेगी, आप नज़ारे देखिएगा, नज़ारे बहुत प्यारे हैं। और थोड़ा सा गला भी ख़राब है, उसके लिए सॉरी। और यहाँ जाते वक्त कौन-कौन से आपको रास्ते के अंदर आपको देखने को मिलेंगे पॉइंट, तो सबसे पहले आप Solang valley, Atal tunnel, north portal और साउथ पोर्टल, सिसु का वाटरफॉल, सिसु लेक और साथ में आप लाहौल घाटी का शानदार नज़ारा, चंद्रा वैली, दीपक ताल, सूरज ताल, बारालाचा पास, ऐसी महत्वपूर्ण पॉइंट्स आपको यहाँ देखने को मिलेंगे जो कि आपकी यात्रा को एक अविस्मरणीय पल प्रदान करेंगे। जैसे ही आप अटल टनल पार करके सिसु साइड लाहौल की सुंदर घाटियों को निहारेंगे तो आपके मन में ऐसा आएगा कि हमें यहाँ पहले आना चाहिए। जब स्नोफॉल होता है तो पूरी घाटी सफ़ेद बर्फ़ की चादर में ढक जाती है। फिलहाल हरितमा की चादर में लिपटी हुई लाहौल की जो घाटियां हैं बेहद सुंदर आपको नज़र आ रही है। और रास्ते के अंदर आप एच पी टी डी सी का यानी हिमाचल टूरिज्म का होटल है, वहाँ आप ब्रेकफास्ट नाश्ता कर सकते हैं। बहुत ही केलोंग का प्यारा नज़ारा आपको मिलेगा। होटल चंद्रा उन्हीं का सरकारी होटल है। और साथ में आगे आपको दारचा का सुंदरतम व्यू मिलेगा। बहुत ही अल्टीमेट, बहुत ही खूबसूरत अलौकिक नज़ारे यहाँ देखने को मिलेंगे। और आपको यहाँ बताया जा सकता है कि ये लास्ट गांव है, खाने पीने की सुविधा आपको आगे भी मिलेगी। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ दीपक ताल। दीपक ताल यहाँ जो मनाली से सरचू तक का जो सड़क का प्रोजेक्ट है इसी के नाम से है। दीपक की भांति ये ताल बना हुआ है, बेहद रमणीक, बेहद खूबसूरत। और यहाँ आप कुछ पल आनंद के और फोटो सेशन करवा सकते हैं। उससे आगे का जो नज़ारा है वो बहुत ही प्यारा है, बहुत ही प्यारा है, देख लीजिएगा खुद आंखों से। यह है सूरज ताल। तो यह सबसे मेरे को पसंद आया सूरज ताल। सूरज ताल के अंदर आप नज़दीक जाकर फोटो ना सेशन करवाइएगा क्योंकि पत्थर ढीले हैं, नीचे जा सकते हैं। और पानी इतना ठंडा है कि आप दो चार पाँच मिनट भी अंदर नहीं रह सकेंगे, यानी मृत्यु तक हो सकती है, इतना ठंडा पानी है। और ये पानी साफ भी है और यहाँ का पवित्र पानी लोग घरों में ले जाते हैं, मैंने वहाँ देखा है। और अब यहाँ क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए वो बता देता हूँ। तो बस के द्वारा आप भी आ सकते हैं, उसका मैंने एक अलग से वीडियो लाना है आपके ज़्यादा कमेंट आने पर। तो सावधानी के अंदर सबसे पहले आप धीरे-धीरे चलना है क्योंकि हाई अल्टीट्यूड है, आपको सांस की दिक्कत होगी, अपने आप ही महसूस हो जाएगा। धीरे बोलना है क्योंकि जैसे ही आप तेज़ बोलेंगे तो आपके सांस ऊपर नीचे होने लगी लगेगी, तो धीरे बोलना है। तीसरी है कि लगातार पानी पीना है क्योंकि आपको पता ही नहीं चलेगा कि कब आपका डिहाइड्रेशन, क्योंकि वेदर कूल कूल है और इस वजह से आपको पता ही नहीं चलेगा कि कब आपको डिहाइड्रेशन हो गया, चक्कर आने लग जाएंगे। रास्ते के अंदर आपको ग्लेशियर मिल जाएंगे, बर्फ़ लगातार मिलती रहेगी और घबराना नहीं है, मन को स्थिर रखना है क्योंकि हाई अल्टीट्यूड पास है। शरीर के अंदर, सभी के अंदर नहीं होता है, कुछ व्यक्तियों के अंदर शरीर के अंदर परिवर्तन देखने को मिलता है। और जो A M S acute mountain sickness की प्रॉब्लम होती है, जिसमें दर, सिर दर्द प्रारंभ होता है धीरे धीरे और उसके बाद ये तेज़ी से होता है। तो इसी का बचाव यह रहेगा कि आप जो हाइट प्राप्त किए हैं उसको लो हाइट की ओर जाना है, यानी हाइट लूज करना है। तो और एक सरकार से भी मैं निवेदन करना चाहूँगा कि यहाँ आप मेडिकल फैसिलिटी भी प्रोवाइड कीजिएगा, आप मेरी बात का सपोर्ट कीजिएगा। और जो ये Baralacha Pass लिखा हुआ है, ये मोमेंट जो ये स्मारक है मेरे को ज़्यादा पसंद नहीं आया। ROHTANG Pass का जो लिखा हुआ स्मारक है वो बहुत ज़्यादा प्यारा लगता है, ये उसकी बनिस्बत सरकार से निवेदन है कि इसको थोड़ा सा अच्छा बनाइए, क्योंकि यहाँ दीदार करने के लिए लोग आते हैं और ये बुत जो ये स्मारक है थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है। सरकार से निवेदन है, अर्ज है, हमारा सपोर्ट करेंगे सभी सब्सक्राइबर। क्या बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए, जो मैं स्मारक जो Baralacha Pass लिखा हुआ है वो अच्छा बनना चाहिए। और साथ में अब वो एक विशेष बात बाद में बताऊंगा, साथ में क्या क्या कैरी करना चाहिए। एक तो यूवी प्रोटेक्ट सनग्लासेस, यानी काला चश्मा जो अल्ट्रा वायलेट आती है उनको प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट करने के लिए वो होना ज़रूरी है। एक गुड क्वालिटी का सनस्क्रीन क्रीम चेहरे पर लगा लीजिएगा, और चेहरे पर हेट टोपी रहे तो और बेटर रहेगा, क्योंकि हाई अल्टीट्यूड पास है तो सन रे है, यानी कि जो सूरज की किरणें वो सीधी प्राप्त होती है। और गर्म कपड़े तो रखने ही चाहिए, क्योंकि अपने आप सभी व्यक्ति देख देख लीजिएगा, गर्म कपड़ों में सिर को ढक कर रखिएगा, टॉफ़ी, फल और नाश्ता लेकर आ सकते हैं। वैसे यहाँ एक कार ए, मिल जाती है। पानी यहाँ है लेकिन बहुत ज़्यादा ठंडा है। यदि आप गर्म पीते हैं तो आप यहाँ गर्म पानी प्लास्टिक की बोतल में न लाकर स्टील में लाएं तो बेटर रहेगा, इन्वायरमेंट के लिए भी, आपके लिए भी। और जो अति आवश्यक मेडिसिन है जो आपके चल रही है उनको भी लेकर आना है। कुछ लोगों का मानना है, मैंने ट्राई नहीं किया, कपूर सूंघने से एक्यूट माउंटेन सिकनेस की प्रॉब्लम थोड़ी दूर होती है और लहसुन का यूज़ करने से भी दूर होती है, लेकिन मैंने यूज़ नहीं किया है। आपके जो डॉक्टर है उसकी सलाह पर एक्यूट माउंटेन सिकनेस की जो दवा आती है उसको आप यूज़ कर सकते हैं। हमने ग्लेशियर के नज़दीक जाकर शूट किया है, थोड़ा सा चलना पड़ेगा, धीरे धीरे चलते हुए आप यहाँ बढ़िया क्वालिटी की स्नो आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। उसमें धीरे धीरे आप एक्टिविटी करनी चाहिए, ज़्यादा उछल कूद नहीं करना चाहिए, दिक्कत हो जाती है, बहुत दिक्कत होने वाली है। ये सभी के साथ नहीं होती, मैं बार बार कह रहा हूँ, कुछ लोगों के साथ होती है। और यहाँ एक शेल्टर बना हुआ है, छोटा सा शेल्टर है। शेल्टर बड़ा बनाना चाहिए सरकार से, क्योंकि यहाँ रेनफॉल और स्नोफॉल कभी भी हो सकता है, तो बचने के लिए इतने व्यक्ति जाते हैं तो आप यहाँ बड़ा शेल्टर बनाइएगा और टॉयलेट थोड़ी दूर बना हुआ है तो नज़दीक बनाइएगा, पीछे काफ़ी दूर जाना पड़ता है, तो जिसके प्रॉब्लम होती है ए एम एस की वो वहाँ नहीं जा सकता। तो इस जो यह लिखा है या जहाँ शेल्टर बना वहीं पास आप टॉयलेट की व्यवस्था भी सरकार से हम अनुरोध करना चाहते हैं। अब हम विशेष सावधानी और परमिट के संदर्भ में बात करना चाहेंगे। विशेष सावधानी यह होती है कि रोड कंडीशन बीआरओ की वजह से अच्छे हैं और आप दिल्ली चंडीगढ़ से एक दिन या दो दिन के अंदर लगातार चल के यहाँ आ सकते हैं। मैदानों से यहाँ आप जो हाइट गेन करोगे तो आपका शरीर है वो एक्लेमेटाइज नहीं होगा, अनुकूलित नहीं होगा, जिसकी वजह से आपको ए एम एस की प्रॉब्लम निश्चित रूप से होगी और उसमें आपकी जान तक जा सकती है। तो इस बात का विशेष ख्याल रखिएगा। आप एक दिन मनाली या केलोंग है या दारचा के अंदर स्टे कीजिएगा और उसके तत्पश्चात ही यहाँ की यात्रा कीजिएगा, जिससे आपका शरीर एक्लेमेटाइज हो सके। और यहाँ आने के लिए कोई परमिट की आवश्यकता नहीं होती है। यदि आप रोहतांग थ्रू आएंगे तो परमिट की आवश्यकता रहेगी। वीडियो कैसा लगा लाइक ज़रूर करें। जय हिंद।